हलो इस्टुडेंट वेलकम टू बेक मा यूटुब चेनल डिकलाफर स्टेडी में आपका स्वागत है तो चलिए फ्रेंट जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्याले पड़ इच्छा समीती ने बहुत ही बड़ी जटका दी है फ्रेंट जैसा कि कह सकते हैं कि देख सकते है जो पेपर और न्यूज आर्टिकल के माध्यम से बताया जा रहा था कि 29 मार्च को जो मेट्रिक का रिजल्ट है फ्रेंट वह जारी कर दिया जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो हलाकी देख सकते हैं कि दो दिन से लगातार च्छात्र है जो पर असान है कि आखिर रिजल्ट कव आएगा तो चलिए इसके लिए फ्रेंट एक आप लोग के लिए वीडियो लेकर आए हैं जो इसमें आपका डॉट किलियर कर दें तो चलिए वीडियो को लाइक करके सेर कर दें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को स्क्राइब जरूर कर दें तो पलपल की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को स्क्राइब जरूर करें तो चलिए देख सकते हैं जैसा कि बिहार बोड का ये ओपीसियल जो बेवसाइट है फ्रेंट वहाँ पर हिंदुस्तान पेपर के माध्यम से क्या बताया गया है और रिजल्ट आखिर किस कारण से नहीं आया तो चलिए आज सब डॉट को किलियर कर देते हैं फ्रेंट तो चलिए देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पर जो हिंदुस बिहार बोर्ड दसमी का रिजल्ट की घोसना आज या कल जल्द मिलेगी अपडेट मतलब बिहार बोर्ड के जो अभी जो ट्विटर एकाउंट है फ्रेंट या ओपीसियल बेवसाइट है उस पे ऐसा नहीं बताया गया है फ्रेंट जनकारी ही नहीं दिया गया है और लोग बहुत सारा यूटूबर्स हैं जो फेंक रिजल्ट लोगों को दिखा रहे हैं और काफी सारा स्टूडेंट परसान होकर यहां तक कि कॉमेंट में भी लिखें थे फ्रेंट कि रिजल्ट देख दीजिए तो मैं आपको बता दूं कि रिजल्ट अभी नहीं आया है तो जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्याले परिक्षा समीती ने जो अपने ट्वीटर एकाउंट है उस पे अभी घोसना नहीं की है फ्रेंट कि 30 मार्च को रिजल्ट जारी होगा या 31 मार्च को रिजल्ट जारी होगा ऐसा कोई भी न्यूज नहीं निकल कर आया है तो सबसे पह ले बिहार बोर्ड का एक ट्वीटर एकाउंट है उस पे वहाँ पे उसकी जानकारी दे दी जाती है उसी के माध्यम से ही रिजल्ट को परकासित किया जाता है तो देख सकते हैं बहुत सारा पेपर में भी दिया हुआ था फ्रेंट कि 29 मार्च को जो मैट्रिक का रिजल्ट ह वहाँ घोसीत कर दिया जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ फ्रेंट देख सकते हैं कई सारा चात्र साम तक जो बिहार बोर्ड के ओपी सील वेवसाइट है उस पर जाकर चेक कर रहे हैं और परसान हो रहे हैं और काफी सारा स्टुडेंट रात में कॉल करकर पूछ रहे हैं कि रिजल्ट किस कारण से नहीं आया तो फ्रेंट बता दूँ यहाँ पे देख सकते हैं एक पेपर बाइलर हो रहा था फ्रेंट यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं एक पेपर जो इडिटिंग किया हुआ पेपर है फ्रेंट यहाँ पे देख सकते हैं इस सुबह में मेरे पा है देख सकती हैं आप लोग समझ सकते हैं यहां पे लिखा हुआ है कि भी हार बोड मैट्रिक पड़िच्छा का फल मंगलवार दो पहर सारहे बारा बजे देख सकते हैं फ्रेंट इस मंगलवार तो यह आर्टिकल्स गलत है और यह तीन साल पुराना पेपर हैं फ्रेंट जिसक विवर भी लोगों को जो स्टुडेंट है उनको परसान कर रहा है वह लाइव रिजल्ट चेक करने के लिए अपना चैनल को विवर बरहाने के लिए कर रहे हैं और काफी सारा स्टुडेंट उस पे गाली भी बक रहे हैं लेकिन मैं आपको बता दूं कि ऐसा कभी नहीं करना च ख़वर आप लोग गलत बताईएगा तो आप लोग गाली सुनना ही सुनना है तो फ्रेंट मैं आपको साफ साफ जानकारी दे दूं कि भी हार बोर्ड की तरफ से अभी कोई न्यूज नहीं निकल कराया है फ्रेंट कि रिजल्ट 31 को आएगा या अपरील में आएगा फ्रें फ्रेंट ओवर ओपीसियल जानकारी के साथ आप लोगों को यहां पे देख सकते हैं ओपीसियल जानकारी आएगी तब ही हम लोग वीडियो बनाते हैं फ्रेंट ना तो ऐसे ही लोगों को हम बेकुप बनाने के लिए नहीं क्योंकि देख सकते हैं यूटूब एक ऐसा इंटिक न्यूज के साथ हमारा चैनल डिकेलाइफ हस्टडी आपको न्यूज देता रहेगा तो चलिए मैं आपको बता दू फ्रेंड की ऐसा न्यूज जब आएगा तो रिजल्ट की जानकारी दे देंगे फ्रेंड तो चलिए देख सकते हैं कुछ यहाँ पे कुछ बताया गया है फ्रेंड जो आपको बता दें ऐसी कोई सूचना नहीं है की रिजल्ट कब आएगा तो चलिए देख सकते हैं बिहार बोर टेंथ कलास टेट बिहार विद्याले पड़िक्षा समीती के दोवारा मैटिक पार्सिक पड़िक्षा 2022 का परिमान जारी के लिए करीबन 16,06,06,000 बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं 16,06,06,000 है फ्रेंड जो बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं कि आखिर मैटिक का रिजल्ट कब गोसित किया जाएगा तो चलिए उमीद है कि विहार बोर्ड जो टेंथ का रिजल्ट है वह जल्द ही घुंसित करने के लिए जो समय और डेट के बारे में जानकारी देगी अभी देख सकते फ्रेंड यहां पर विहार बोर्ड ने जो साप साप कह दी है कि अभी कोई भी डेट और समय जारी नहीं हुआ है फ्रेंड आप लोग फेंक रिजल्ट के चक्कर में आप लोग ना रहें और यहां तक कि देख सकते हैं फ्रेंड की विए सीवी की ओर से जल्द अपडेट मिल सकती है मतलब विहार बोर्ड जो ओपीसियल ट्वीट के जड़िए जल्द ही डेट और समय का अलान करने वाला है तो धैरे बनाए रखे फ्रेंड आपको टेंशन मतले बहुत ही अच्छा रिजल्ट आने वाला है और आप लोग फरजी वेब साइट पर जाकर रिजल्ट ना देखे फ्रेंड क्योंकि हम भी कल 29 मार्च को हम भी एक फरजी वेब साइट से एक लड़का का रिजल्ट देखे थी फ्रेंड वहाँ पर उसका रोल नमबर ना आते ही उसका जो नमबर था फ्रेंड वह 398 नमबर बता रहा था और हम यह बात जब रिजल्ट हमारे सामने आया फ्रेंड तो हम अस्चकित हो गए कि आखिर 398 नमबर आ गया और फिर सब को चेक कर रहा है फ्रेंड तो मोटिवेशनल एक ही रिजल्ट आ रहा है तो हमने समझ गया फ्रेंड कि यहा फरजी वेब साइट है और हम ओपीसियल जो ट्वीटर है फ्रेंड उस पे भी जाकर देखें तो डेट का आयलान नहीं किया हुआ था तो ऐसा आप लोग फरजी में ना रहें और देख सकते हैं कि अभी जो मेट्रिक का रिजल्ट है फ्रेंड उसकी जो ओपीसियल जानकारी है वह नहीं दिया गया है हलाकि जल्द ही यह डेट जारी होने वाला है और समय तो जैसा ही डेट और समय आप लोगों को जरूर हम प्रभाइट करवाएंगे फ्रेंड जारी होगा तो तो चलिए देख सकते हैं बहुत ही बेसबरी से लोग इंतिजार कर रहे हैं मैट्रिक रिजल्ट का काफी ही जल्दी इसकी सूचना दी जा सकती है तो चलिए आप लोग ठेरे बनाए रखें और फरजी वेबसाइट के चकर में ना परे फ्रेंड क्योंकि बिहार विद्याले परिक्षा समीती के दुवारा अभी कोई भी निउज निकल कर नहीं आया है और निउज नहीं निकल कर आया फ्रेंड और यहां तक कि उन्होंने कोई जानकारी नहीं दे रही है सिधा टोपर वेरिपिकेशन का जो जानकारी था फ्रेंड जो Topper को בר बोलाया गया था मेरा जो भर है वह पठना में ही है और वहां पे Topper से वहां पे हम लोग मिले थे और वहां पे पता किये थे फ्रेंड कि अभी टोप पर का भेरिपीकेशन चर रहा है, तो चलिये अभी कोई न्यूज निकल कर नहीं आया है, और रिजल्ट के तो अभी डेट ही नहीं जारी हुआ है, और रिजल्ट अभी नहीं आया है, आप लोग धेरे बनाए रखें, बहुत ही जल्द रिजल्ट आने चैनल रिजल्ट जो प्रभाइट करवाएगी फ्रेंड वह लिंक अपडेट कर देगी डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाकर वहाँ पर देख सकते हैं तो चलिए आज के लिए इतना ही तब तक के लिए टेकेन बाद